हिंदी प्रशान छेत्र में चीन की बढ़ती दादा गिरी और आस्ट्रेलिया से तनाओ के बीच अमेरिका ने अपना सबसे खतरनाग बॉंबर बीटू इस्परिट आस्ट्रेलिया की मदद के लिए भेज दिया है। किसी भी कौने में किसी भी देश के अंदर घुसकर भीशर तबाही मचा सकते हैं। दुश्मन को इसकी जरासी भी भनक नहीं लगेगी क्योंकि बीटू बॉंबर्स एडवांस रडार की पकड़ में भी नहीं आते। अंबर्ले एयर बेस पर बीत दस जुलाई को ही तैनात किया गया है। बॉंबर्स की तैनाती पर अमेरिकी एर फोर्स का कहना है कि हिंद प्रशान छेत्र को सतंत्र और मुक्त बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। इसके लिए सहयोगी देशों के साथ नियमे ट्रेनिंग और प्रेक्टिस बेहस जरूरी है। आपको ये भी बता दें कि अमेरिका का स्ट्रेटिजिक कमांड नियमे तोर पर बॉंबर्स के टास्क फोर्स ओपरेशन को दुनिया भर में आयोजित करता है। अगस्त दोहजार बीस में भी इन बॉंबर्स को हिंद प्रशान छेत्र में तैनात किया गया था। लेकिन इस वक्त इन बॉंबर्स की तैनाती चीन के ऊपर रन्नी तेक दवाब बनाने की कोशिश है। क्योंकि इस वक्त आउस्ट्रेलिया और चीन के बीच टेंशन बρχती जा रही है। इस समझोते की तहित अमेरिका आउस्ट्रेलिया के लिए नूप्लियर सबरीन बना रहा है। अब बात करें B2 Split Bombers की खासियत की तो इनका निर्माण 80 के दशक में शुरू हुआ था जब Cold War चल रहा था अमेरिकी कमपनी Northrop Corporation और Hughes East Aircraft ने मिलकर इन विवानों को बनाया ये 21 मीटर लंबा है और तकरीवन 52 मीटर चौड़ा है इसकी उचाई 5.18 मीटर है ये बॉमबर General Electric के 7 किलो न्यूटन थ्रस्ट जेनरेट करने वाले 4 इंजिनों पर चलता है B2 का वजन 71,100 किलो है वही इसका मैकसिमम टेक ओफ वेट 1,70,600 किलो ग्राम है यानि ये हैवी वेट कैटिगरी का बॉमबर है ये बॉमबर 1,010 किलो मीटर प्रती घंटे की जबरदस्त रफतार से 50,000 फीट की उचाई पर उड़ सकता है इसकी मैकसिमम रेंज 11,000 किलो मीटर है यानि ये दुनिया के किसी भी कौने में जाकर तबाही मचा सकता है इसमें मिड एयर रिफ्यूलिंग की सुबिधा भी मौजूद है यानि इड़ान के दौरान इसमें इधन भरने से इसकी रेंज 19,000 किलो मीटर तक बढ़ाई जा सकती है ये बॉमबर किसी भी तरह के बम ले जाने में सक्षम है फिर चाहे वो परमाडू बम ही क्यों न हो अपनी इसी छमता की वज़े से ये महाबली बॉमबर दुनिया में अनोखा है बीटू बॉमबर ने कई जंगों में अपने आपको साबित किया है 1999 में कोसवो वार में पहली बार बीटू बॉमबर का इस्तिमाल किया गया था जिसमें इसने सीरिया में बहेंकर तबाही मचाई थी अफगानिस्तान में चलाए गए ओपरेशन इंडियूरिंग फ्रीडम में भी बीटू बॉमबर ने बहेंकर बंबारी की थी इराक, लीविया और आईएस आईएस के खिलाफ ऑपरेशन में भी ये बॉमबर अपनी तागत दिखा चुके हैं हालांकि अमेरिकन एरफोर्स इन आइकॉनिक बॉमबर को दो हजार बत्तिस तक रेटायर करने का सोच रही है इसकी जगे लेगा इससे भी जादा पावरफुल बॉमबर बी टू वन रेडर इसकी तागत के बारे में अभी सिर्फ अंदाजा लगाया जा रहा है हालांकि वी टू स्प्रिट अभी वी दुनिया का सबसे तागत पर बॉमबर्स की लिस्ट में टॉप पर बना हुआ है हमारी इस रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है कमेंट के जरीए हमें जरूर बताए बाकि देश और दुनिया की तमाम मुश्किल खबरों को आसान भाषा में समझने के लिए सबस्क्राइब करें हमारा डिजिटल चैनल टीवी नाइन भारत वर्ष